बच्चों, एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं class 11th physics से, जो कि है hydraulic lift. Hydraulic lift एक ऐसी मशीन है जो बहुत हैवी लोड को लिफ्ट करने के लिए यूज होती है। आओ इसकी working देखते हैं। Hydraulic lift में आप ये देख रहे हो कि एक बहुत बड़ा सा, आप इसको एक कंटेनर मान लो जिसके अंदर एक आइडियल लिक्विड भरा हुआ है। आइडियल लिक्विड की वैसे तो बहुत प्रॉपर्टीज होती हैं, बट अभी के लिए आप ये मान लो कि आइडियल लिक्विड एक ऐसा लिक्विड होता है जिसकी डेंसिटी कांस्टेंट रहती है, मतलब वो दबता नहीं है। अब यहां पर आप देख रहे हो दो ओपनिंग्स हैं, एक ओपनिंग है जिसका एरिया कम है, दूसरी ओपनिंग ऐसी है जिसका एरिया बहुत ज्यादा है, और इन दोनों ओपनिंग्स के ऊपर पिस्टन्स लगे हुए हैं। अब जिस लोड को भी हमने लिफ्ट करना है उस लोड को रखा जाता है बड़े वाले पिस्टन के ऊपर। ये हमने मान लो एक कार को रखा है इस बड़े वाले पिस्टन के ऊपर जिसको हमें लिफ्ट करना है। तो सबसे पहले तो हम ये देखें कि हमारी hydraulic lift किस साइंटिफिक प्रिंसिपल पे बेस्ड है। बच्चों, hydraulic lift की जो working है वो पास्कल्स लॉ पे बेस्ड है, और पास्कल्स लॉ ये कहता है कि अगर एक लिक्विड इक्विलिब्रियम में है तो उसके सेम डेप्थ पर हर जगह प्रेशर सेम होगा। मतलब अगर आप एक पॉइंट पर प्रेशर बढ़ा देते हो तो हर पॉइंट पे वो प्रेशर इक्वली बढ़ेगा। अब आप मान लो कि जैसे ये जो छोटा वाला पिस्टन है इसको मैंने दबाया F force से, अब ये लिक्विड यहां से नीचे जाएगा और ये फोर्स ट्रांसमिट होके यहां से मुझे मिलेगी, और मान लो इस तरफ से मुझे एक फोर्स मिल रही है कैपिटल F, but ये कैपिटल F तो बहुत ज्यादा होना चाहिए, तभी तो ये हैवी लोड को लिफ्ट करेगा। तो देखें जरा ये कैसे होता है। ये स्मॉल एफ की वजह से ये पिस्टन इधर से नीचे गया और कैपिटल F की वजह से बड़ा वाला पिस्टन ऊपर गया। बट कैसे? मान लेते हैं बच्चों कि जो छोटा वाला पिस्टन है उसका area of cross section small A है और जो बड़ा वाला पिस्टन है उसका area of cross section capital A है। तो जब मैंने यहां पर ये स्मॉल एफ फोर्स लगाया तो मैंने यहां पे कितना प्रेशर बढ़ाया? Small F divided by small A, because pressure होता है फोर्स अपॉन एरिया। और यहां पर प्रेशर कितना बढ़ा? Capital F divided by capital A, because यहां का जो फोर्स है वो कैपिटल एफ है और यहां का जो एरिया है वो कैपिटल ए है। अब पास्कल लॉ ये कहता है कि ये दोनों प्रेशर्स बराबर होने चाहिए, तो जरा हम दोनों प्रेशर्स को इक्वल रखें एक बारी, हमको ये इक्वेशन मिलेगी। अब हमको इस इक्वेशन से कैपिटल एफ की वैल्यू मिलेगी F equal to A by A into small F. अब आप जानते हो कि ये जो एरिया है बड़े वाले पिस्टन का, ये छोटे वाले पिस्टन से ज्यादा है, और अगर हम इस एरिया को छोटे वाले पिस्टन के एरिया से बहुत ज्यादा रखें, since capital A is much greater than small A, तो आप ये सोचो कि ये वाली जो रेशियो है ये वन से बहुत ज्यादा बड़ी हो जाएगी, जिसका मतलब है कि जो कैपिटल एफ फोर्स है वो स्मॉल एफ से बहुत ज्यादा बड़ी हो जाएगी।
मतलब अगर ये बड़े वाले पिस्टन का एरिया फॉर एग्जांपल छोटे वाले पिस्टन के एरिया से 100 टाइम्स ज्यादा है, तो ये जो फोर्स होगी बड़ी वाली, ये छोटी वाली फोर्स से 100 टाइम्स ज्यादा होगी, जो एक बड़े लोड को लिफ्ट करने के लिए सफिशिएंट है। बट ये जादू हो कैसे रहा है बच्चों? देखो, मान लेते हैं कि ये स्मॉल पिस्टन जो है वो डी डिस्टेंस नीचे गया और ये जो बड़ा पिस्टन है ये कैपिटल डी डिस्टेंस ऊपर आया। अब अगर हम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाएं तो यहां पर कितना वर्क हुआ एफ इंटू डी, और यहां पर कितना वर्क हुआ capital F into capital D. So by conservation of energy ये दोनों वर्क्स इक्वल होने चाहिए। And since capital F is much greater than small F, तो अगर इन दोनों का और इन दोनों का प्रोडक्ट सेम है और अगर कैपिटल एफ स्मॉल एफ से बड़ा है तो obviously small D capital D से बहुत बड़ा होगा। तो बच्चों ये वाला पिस्टन बहुत ज्यादा नीचे गया है और ये वाला पिस्टन थोड़ा सा ऊपर आया है। तो बाय कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी हम समझा सकते हैं कि ये काम कैसे करती है।